Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो आपके लिए महात्मा गांधी के आंदोलन, सत्याग्रह और सम्मेलन से रिलेटेड टॉप 25 क्वेश्चन आंसर लेकर आया हूं। दोस्तों, इस टॉपिक से दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है। किसी भी एग्जाम में महात्मा गांधी के टॉपिक से दो क्वेश्चन पक्का पूछ लिया जाता है हिस्ट्री में। तो आप इस टॉपिक को जरूर याद कर लें पूरा। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहे। वीडियो अच्छी रहे दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर कर दें और इस वीडियो को शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ जितने आपको फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, बहुत ध्यान से देखिए। पहला क्वेश्चन है हमारा, सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए गांधी जी की प्रेरणा किस लेखन से आती है? इसका आंसर पता है तो आप ज़रूर बताएं। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, option A Henry David Thoreau. ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए गांधी जी की प्रेरणा किस लेखन से आती है? Henry David Thoreau. दोस्तों मैं आपको बता दूं सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में। दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई थी आप याद रखेंगे, क्वेश्चन पूछ लेता है। 6 अप्रैल 1930 में इस आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की। और यह ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा चलाया गया जन आंदोलन, जन आंदोलनों में से एक था। तो याद रखेंगे आप, ठीक है, हेनरी डेविड थारो। और इसकी शुरुआत हुई थी 6 अप्रैल 1930 में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी करमचंद गांधी को महात्मा के रूप में प्रथम बार पुकारा गया था। किसने पुकारा था पहली बार आपको पता है तो आप जरूर बताएं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा के रूप में प्रथम बार किसने पुकारा था? रविन्द्रनाथ टैगोर जी। क्वेश्चन थर्ड है, भारतीय असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी को कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो इसका आंसर आपको पता है तो ज़रूर बताएं, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन सी कैसर ए हिंद। ठीक है, कैसर ए हिंद। क्वेश्चन फोर्थ है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को कब गिरफ्तार किया गया था? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था। ठीक है, 9 अगस्त 1942 को। महात्मा गांधी ने भारत में किस स्थान से अपना सत्याग्रह शुरू किया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों चंपारण। ठीक है, चंपारण से। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको थोड़ा सा इस चंपारण सत्याग्रह के बारे में बता दूं। चंपारण सत्याग्रह दोस्तों ये बिहार राज्य का एक जिला है चंपारण, और इस जिले के किसानों की मदद करने के लिए इस आंदोलन को शुरू किया गया था, जिसके चलते दोस्तों इस आंदोलन का नाम चंपारण रख दिया गया था। ठीक है, आप बता दें कि इस जिले में दोस्तों किसानों से जो है ज़बरदस्ती नील की खेती करवाई जा रही थी। ठीक है, तो गांधी जी ने जो है चंपारण सत्याग्रह किया था। कब शुरुआत हुई थी इसकी, ये भी पूछ लेता है क्वेश्चन। 19 अप्रैल 1917। ठीक, 19 अप्रैल 1917 की इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, करीब एक साल तक ये आंदोलन चला था। चंपारण जिला बिहार में किसानों के लिए था और महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया था। ठीक है, चलिए, तो ये आप याद रखेंगे। गांधी जी के पसंदीदा भजन के लेखक वैष्णव जन तो तेरे कहिए के लेखक कौन है?
वैष्णव जंतु तेरे कहिए के लेखक कौन है दोस्तों? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता है तो आप बता सकते हैं। चलिए मैं बता देता हूँ, ऑप्शन सी नरसिंह मेहता। अगर आपने नरसिंह मेहता करेक्ट किया तो बिल्कुल करेक्ट है, नरसिंह मेहता। क्वेश्चन सेवेंथ है, गांधीवादी समाजवाद में, आपको बताना है गांधीवादी समाजवाद में, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन बी अगर आपने करेक्ट किया, राइट किया तो बिल्कुल सही है, राज्य की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन एट्थ है, दो अक्टूबर महात्मा गांधी का जन्मदिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है, किस रूप में मनाया जाता है बताएं जल्दी से दोस्तों आप। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए अहिंसा दिवस। अगर आपने ए राइट किया तो बिल्कुल सही है, अहिंसा दिवस महात्मा गांधी जी को जन्म दिवस है, दो अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत, किन सत्रों में से गांधी जी ने अध्यक्षता की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किन सत्रों में से गांधी जी ने अध्यक्षता की थी? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी बेलगाम में, ठीक है। बेलगाम में दोस्तों गांधी जी ने अध्यक्षता की थी, बेलगाम अधिवेशन 1924 में, ठीक है। बेलगाम में कर्नाटक में आता है, ठीक है, कर्नाटक। निम्नलिखित में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन महात्मा गांधी ने भाग लिया था? इनमें से किस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था? तो दोस्तों दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, सरोजनी नायडू, ठीक है, सरोजनी नायडू। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में हथियार के रूप में भूख हड़ताल का प्रयोग किया था, पहला प्रयोग किया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी अहमदाबाद स्ट्राइक, ठीक है, अहमदाबाद स्ट्राइक 1918। गांधी जी ने 1930 में किसके खिलाफ दांडी मार्च का आयोजन किया था? दांडी मार्च नमक कर पर लगाने, ठीक है, नमक कर पर लगा। दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी 12 मार्च 1930 में, ठीक है, 24 दिन तक चला था ये, ठीक है। और इसको दांडी मार्च या साल्ट मार्च, नमक कर भी कहते हैं, नमक आंदोलन, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के लिए राजनीतिक परिदृश्य पर गांधी के आने से पहले और चरमपंथियों का नेतृत्व किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा नारा गांधी जी के साथ जुड़ा हुआ है? बिल्कुल सही अगर आपने किया है ऑप्शन सी करो या मरो, ठीक है, करो या मरो। कौन महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे? काफी सिंपल क्वेश्चन है। तो गोपाल कृष्ण गोखले दोस्तों ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। महात्मा गांधी जी द्वारा कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित नहीं हुआ है?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वंदे मातरम, ठीक है, ऑप्शन सी। बाकी जो है प्रकाशित हुआ नवजीवन, हरजीवन और युवा भारत, ये महात्मा गांधी जी द्वारा प्रकाशित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सा लिखा नहीं है? इनमें से कौन सा गांधी जी ने नहीं लिखा है? ऑप्शन ए जो है करेक्ट है, हिंदू जीवन का दृष्टिकोण, इसकी जो है लेखक नहीं है महात्मा गांधी जी। बाकी स्वास्थ्य की कुंजी, सच्चाई के साथ मेरे प्रयोग और हिंद स्वराज्य ये महात्मा गांधी जी द्वारा लिखित है, ठीक है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस कब आए? 1915 में, बिल्कुल करेक्ट, 1915 में। भारत में पहली बार महात्मा गांधी कारावास की सजा कितनी थी? भारत में पहली बार महात्मा गांधी जी की कारावास की सजा कितनी थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, छः, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा आंदोलन गांधी जी द्वारा शुरू नहीं किया गया था? ऑप्शन डी स्वदेशी आंदोलन, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन जो गांधी जी द्वारा नहीं शुरू किया गया था। बाकी असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, इनकी शुरुआत गांधी जी द्वारा की गई थी। किसके संबंध में गांधी जी ने क्रैशिंग बैंक पर पोस्ट डेटेड चेक का प्रयोग किया था? क्रिप्स मिशन, ठीक है, Cripps mission, option C Cripps mission. तो ये थे दोस्तों गांधी जी से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप Railway एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो NTPC Group D exam के लिए एक पीडीएफ नोट्स तैयार किया गया है, मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है, आप परचेज कर सकते हैं। उस बुक में दोस्तों आपको चार हज़ार one liner question, previous year question paper, twenty free mock test मिल जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में आप क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। दोस्तों ये पीडीएफ नोट से आप याद रखेंगे, हार्ड कॉपी नहीं है, ठीक है, पीडीएफ फाइल में है ये। चलिए तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।